अग्रोनेक्स्ट की तरफ से सभी किसान भाईयों को नमश्कार किसान भाईयों हम सब जानते हैं कि जैवी खेती में रसाने कीट नाश्चों का उपयोग नहीं किया जा सकता इससे हमारी फसल जहरीली हो जाती है लेकिन जैवी खेती में भी रोग और कीट की समस्या आती है तो इसके लिए हमें जैवी कीट नाशक का उपयोग ही करना चाहिए लेकिन किसान के लिए ये समस्या बनी रहती है कि वे जैवी कीट नाशक कैसे बनाएं, कैसे प्राप्त करें और कौनसे कीट और रोग के लिए कौनसा कीट नाशक सही काम करेगा आज हम आपको इस वीडियो के जरिये जैविक कीट नाशक बनाना सिखाएंगे तो आज हम आपको नीम का उपयोग कर जैविक कीट नाशक बनाने की विदी के बारे में बताएंगे नीव को हम wonder tree भी कहते हैं नीव उन कीटों को मारने में सक्षम है जिनके उपर रसाइनिक दवाईयां भी काम नहीं कर पाती जैसे की moth, leaf hopper, leaf minor, aphid और सफेद मखी ये थे इसके फाइदे अब हम नीव कीट नाशक बनाना सीखते हैं इसे बनाने के लिए हमें चाहिए तीन किलोग्राम नीम की पतियां हलकी पिसी हुई एक किलोग्राम नीम निबोली का पाउडर दस लीटर गौम मूत्र पांसो ग्राम हरी मिर्च हलकी पिसी हुई और दाइसो ग्राम लसुन हलका पिसा हुई और तांबे का पात्र बनाने की विदी एक तांबे के पात्र में 3 किलोग्राम नीम की हलकी पिसी हुई पतियां निबोली का पाउडर और 10 लीटर गौं मित्र को अच्छे से मिलाएं और इसे अच्छे तरह से बंद करके 10 दिनों के लिए सरने के लिए छोड़ने 10 दिनों के बाद इस मिश्रन को तब तक उबालें जब तक ये आदा ना रह जाए उसके बाद इसको एक दिन के लिए छोड़ने इसके साथ ही आप एक पात्र में 500 ग्राम लसुन को डालें और उसमें एक लिटर पानी मिलाकर उसे राद बर के लिए रखें और एक अन्य पात्र में हलकी हरी पिसी हुई मिर्च को एक लिटर पानी में मिलाकर राद बर के लिए रखें अगले दिन उबले हुई मिश्रन को लें और उसमें पीसी हुई मिर्च का पानी और लसुन का पानी डाल दें आपका कीट नाशक बन कर तयार है इस एक लीटर कीट नाशक का उपयोग आप साथ लीटर पानी में मिलाकर इसे अपनी फसल पर छुड़काओ कर अन्य कीटों को मारने के लिए कर सकते हैं किसान भाईयो आज की जानकारी में इतना ही इस तरह की और रोचक जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपकी अपनी फसल और पशुड़कों को लेकर कोई भी समस्या है तो आप उसे हमारी एप्लिकेशन पर पोस्ट कर उसकी जानकारी ले सकते हैं धन्यावाद